नमस्कार दोस्तों, मैं हूं अनीता, स्वागत करती हूं आप सबका आपके अपने चैनल Anita's Cookhouse में। आज मैं modak की रेसिपी लेकर आई हूं। इसको मैंने घर में रखी सामग्री से बनाया है। गणेश चतुर्थी आ रही है, गणेश जी के भोग के लिए आप लोग modak बना के ज़रूर ट्राई कीजिएगा, बहुत टेस्टी लगेंगे। और अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिएगा, बेल आइकन दबाना बिल्कुल मत भूलिएगा। चलिए अब बनाते हैं। अब गैस में एक पैन रख लेते हैं या फिर कोई कढ़ाई रख लीजिए। अब गैस को लो मीडियम फ्लेम में कर लेते हैं। अब इसमें डालेंगे दो टेबल स्पून देसी घी। अब घी को अच्छे से मेल्ट हो जाने देते हैं। अब इसमें डाल देते हैं एक कप गेहूं का आटा। अब इसको लगातार चलाते हुए गोल्डन ब्राउन होने तक भून लेते हैं। गैस को लो मीडियम फ्लेम में ही रखें जिससे आटा जले नहीं और अच्छे से भुन भी जाए। अब आटा को भूनने में पाँच से सात मिनट लग जाते हैं। पाँच मिनट हो गए हैं, आटा अच्छे से भुन गया है। अभी थोड़ा सा और भून लेते हैं। तो इसी समय इसमें ड्राई फ्रूट डाल लेंगे। ये दो तीन स्पून के आसपास मैंने ड्राई फ्रूट लिया है, बादाम और काजू। इसको अच्छे से कूट लिया है दरदरा सा। तो इसको डाल लेते हैं। दो मिनट और भून लेते हैं, तो साथ में ड्राई फ्रूट भी भून जाएगा। आप ड्राई फ्रूट अपने हिसाब से कम ज़्यादा कर सकते हैं, जो भी आपको पसंद हो वो डाल लीजिए। दो मिनट हो गए हैं। अब इसमें इलायची पाउडर डाल लेंगे एक चौथाई स्पून। अब इस समय दो टेबल स्पून घी और डाल लेते हैं। इस समय गैस को एकदम लो फ्लेम में कर लेंगे। अब घी अच्छे से मिक्स हो गया है। अब गैस को ऑफ कर देते हैं। अब इसको ठंडा होने देते हैं। अब ये आटा का मिक्सचर ठंडा हो गया है। अब इसको छू सकते हैं, हल्का गुनगुना रह गया है। अब इसी समय इसमें चीनी मिला लेंगे। ये आधा कप पीसी चीनी मिला लेंगे। इसको मैंने ग्राइंडर जार में डाल के पीस लिया है, घर में ही बनाया है इसको पीस करके। अब चीनी को इसी में मिक्स कर देते हैं अच्छे से। इसको हाथ से मिक्स करेंगे जिससे अच्छे से मिक्स हो जाए। अब चीनी भी अच्छे से मिक्स हो गई है। अब इसको बना के देख लेते हैं बन रहा है कि नहीं। ये देखिए बंध जा रहा है, एकदम परफेक्ट घी पड़ा है। चार टेबल स्पून मैंने डाला था, उतने में हो गया है। अगर फिर भी आपको लगे कि सूखा सा है तो आप थोड़ा सा घी या थोड़ा सा दूध छिड़क के बना सकते हैं। अब इनके modak बना लेते हैं। अब एक modak मोल्ड ले लेंगे। इसको मैंने घी से ग्रीस कर लिया है। अब इसमें एक laddu जैसे बना के इसमें ऐसे लगाएंगे दबा करके, इसको इधर से दबा देंगे।
इधर से बराबर कर देते हैं। दबा दबा के भरना है जिससे अच्छे से ये डिजाइन बन जाए इसकी। अब इसको ऐसे बराबर कर देंगे। अब इसको खोल लेते हैं, धीरे से खोलेंगे जिससे अच्छी सी डिजाइन बने। ये देखिए, ये देखिए कितना अच्छा modak बन गया। प्लेट में रखते जाएंगे। अब इसी तरह सारे बना लेंगे। ये गेहूं के आटे के modak बन के तैयार हैं। आप लोग भी बनाइएगा, बहुत टेस्टी लगते हैं। अगर आपके पास modak मोल्ड ना हो इस टाइप का तो आप laddu जैसे बना लीजिए। कोई ज़रूरी नहीं है कि इसी डिज़ाइन का बने, laddu जैसे बनाएंगे तो भी टेस्टी लगेंगे। चलिए मिलते हैं अगली रेसिपी के साथ।